नमस्कार दोस्तों, किसान भाइयों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी लेके आए इस वीडियो में। आपको बता दें, किसानों को मोदी सरकार बहुत ही बड़ा तोहफा देने जा रही है। 15 जून तक किसानों को जो है फ्री में इस बार जो है खाद बीज जो है दिया जाएगा। जाने क्या है सरकार का नया प्लान, किस तरीके से जो है किसान भाइयों को फ्री में खाद और बीज जो है इस बार बुआई के लिए दिया जाएगा। तो आपको बता दें, कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने बुधवार को किसानों को दलहन तिलहन की ऊंची पैदावार वाली बीजों के वितरण से जुड़ा एक मिनी किट कार्यक्रम जो है इसका शुभारंभ किया है, जिसके तहत किसानों को फ्री में जो है ये जो मसाले वाले जो बीज है जैसे तिलहन तिलहन दलहन इन ये जो है फ्री में दिए जाएंगे। आपको बता दें, जितनी भी ऊंची पैदावार वाले बीज हैं, जो महंगे बीज आते हैं, वो सभी जो है मिनी किट कार्यक्रम के तहत किसानों को फ्री में दिए जाएंगे। ये मिनी किट राष्ट्रीय बीज निगम यानी कि नैफेड व गुजरात राज्य बीज निगम जैसी राष्ट्रीय एजेंसियों द्वारा उपलब्ध कराई जा रही है। केंद्र सरकार राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन के जरिए इसके लिए पूर्ण पोषण जो है कर रही है। आपको बता दें, एक आधिकारिक बयान में कहा गया है कि बीज मिनी किट कार्यक्रम की शुरुआत कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने किसानों को दलहन और तिलहन की ऊंची पैदावार वाली फसलों के वितरण के साथ शुरू की गई है। तोमर ने कहा है कि केंद्र राज्यों के सहयोग से राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन के तहत दलहन और तिलहन उत्पादन व इसकी उत्पादकता बढ़ाने के लिए विभिन्न गतिविधियों के तहत जो है अलग अलग प्रकार से यहाँ पे कार्यक्रम शुरू की जा रही है ताकि इसकी पैदावार जो है बढ़ सके। अब दोस्तों, दलहन और तिलहन का उत्पादन जो है किस तरीके से बढ़ेगा, कितना बढ़ा है, आपको बता दें। ये आंकड़े आप देख सकते हैं, 2014-15 में इसका जो उत्पादन था वो दो पॉइंट सात पाँच एक करोड़ टन के तक का तकरीबन था, जो 2020-21 में बढ़कर तीन पॉइंट छः पाँच सात करोड़ टन के तहत हो गया है। तो इस तरीके से लगातार इसमें जो है दो पॉइंट पाँच सौ छप्पन करोड़ टन की जो है बढ़ोतरी देखने को मिली है। अब किस तरीके से आप इसका लाभ ले सकते हैं, तो आपको बता दें 15 जून 2021 तक जारी रहेगा वितरण। मिनी किट कार्यक्रम के तहत बीजों का वितरण जो है 15 जून 2021 तक जारी रहेगा ताकि किसानों को खरीफ की फसलों की बुआई से पहले बीज मिल सके। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन के तहत किसानों को दलहन के कुल बात करें बीस लाख सत्ताईस हज़ार तीन सौ अट्ठारह मिनी किट जो है, सोयाबीन के आठ लाख से ज़्यादा मिनी किट और मूंगफली के जो है मूंगफली भी चौहत्तर हज़ार मिनी किट निःशुल्क किसानों को दिए जाएंगे। तो अगर आप इनमें से किसी का बीज भी लेना चाह रहे हैं, दलहन में जितनी भी फसलें हैं जैसे बात करें चना, मूंग, उड़द, दाल, ये सभी आ गई और उसके बाद सोयाबीन और मूंगफली जो है इसके भी जो है यहाँ पे बीज फ्री में वितरित किए जाएंगे। तो अगर आप भी एक किसान हैं और ये बीज फ्री में प्राप्त करना चाह रहे हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा ताकि मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में इसकी प्रोसेस बता सकूं कि किस तरीके से जो आप पंद्रह जून से पहले पहले ये जो है फ्री बीज प्राप्त कर सकते हैं। अगर दोस्तों जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। चैनल पर नए हो तो ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए, किसानों से संबंधित हर प्रकार की जानकारी देखने के लिए वीडियो के नीचे दिए गए रेड सब्सक्राइब के बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब करें। पास में बेल घंटे के निशान को दबा के ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करना बिल्कुल ना भूलें।